प्यारे बच्चों, Englishwalesir की क्लास में आपका वेलकम है। ट्वेल्थ क्लास वालों के लिए एग्जाम से पहले ये बहुत ही खास वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं आपकी पहली बुक Flamingo में से मोस्ट क्वेश्चन, यानी ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जिनके आने की संभावना है। एक बात मैं शुरू में बता दूं, मैं स-, कोई भी संभावना 100% कभी भी नहीं होती। मैं कह सकता हूं कि 70 से 80% संभावना होगी, ठीक है, क्योंकि पेपर मैंने नहीं बनाया। अगर मैं बनाता तो हो सकता है आपको दे देता। एक बात बताऊं, नहीं देता। ईमानदार व्यक्ति कभी ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि एग्जाम मतलब एग्जाम होता है। लेकिन हाँ, 70 टू 80% संभावना है। इसके अलावा एक जानकारी और दे दूं, यदि कोई नया व्यूवर आया हो तो हमने ऐसे स्टूडेंट जो पूरी सारा आलसी रहे, कुछ नहीं पढ़ा और एग्जाम आ गए, तो उनके लिए हमने इसी चैनल पर ओनली वन आंसर की एक सीरीज शुरू की थी। यानी Flamingo के हर चैप्टर में से, विस्टास में से और सारी पोएम्स का ओनली वन आंसर दिया था। तो यदि आप खाली छोड़ने वाले हो तो उसकी बजाय उसको लिख सकते हो। कहाँ मिलेगा? प्लेलिस्ट में जाना या फिर चेक करना, वो सर्च करना Englishwalesir only one answer chapter का नाम, तो हर चैप्टर का ओनली वन आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे स्टूडेंट जो उस वन आंसर को नहीं लेना चाहते, पूरा पढ़ना चाहते हैं, पढ़ना चाहिए यार, तो उनके लिए मैंने मोस्ट लगाए। लगाए क्या, वो होते ही हैं हर चैप्टर में। तो चलो शुरू करते हैं। देखिए, पहला चैप्टर है The Last Lesson. तो इसमें से 4-5 क्वेश्चन दिए हैं। अब ये मत कहना सर बहुत ज़्यादा दे दिए। तो देखो, एक सरल सी बात बताऊं, आप पढ़ने तो आप पढ़ोगे तो सही, ठीक है, सबको पढ़ने वाले हो, इनको थोड़ा ज़्यादा पढ़ लेना, ठीक है, मतलब इनकी संभावना थोड़ी ज़्यादा है तो इन पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे देना, ज़्यादा याद कर लेना। पहला क्वेश्चन है, what did Franz notice. Franz ने क्या नोटिस किया? That was unusual, जो असामान्य था, अबाउट द स्कूल, स्कूल के बारे में, दैट डे, उस दिन। तो फ्रेंज ने उस दिन स्कूल के बारे में क्या असामान्य महसूस किया, अथवा what changes did the order from the Berlin cause in school that day, अथवा बर्लिन के आदेश के कारण उस दिन स्कूल में क्या बदलाव हुए। तो कुल 2-3 बदलाव है। थोड़ा मैं आंसर की भी चर्चा कर दूंगा, किसी किसी की, हर एक की नहीं करूंगा वरना वीडियो लॉन्ग हो जाएगा। ये एग्जाम टाइम का वन शॉट वीडियो है, फटाफट फटाफट। तो देखिए, इसमें तीन ही बात है। क्या अलग था? संडे जैसी शांति थी ना, जैसे रविवार को शांति होती है, मतलब सब कुछ शांत था। दूसरी बात, मिस्टर हेमल ने नई सेरेमोनियल ड्रेस पहनी हुई थी, नई पोशाक। और तीसरी बात, पीछे को कुछ ग्रामीण भी बैठे हुए थे, ठीक है। तो ये सारी बातें थी, चाहे ये आ जा चाहे ये आ जा। अगला है, अब देखो छोटा क्वेश्चन, आप कहोगे सर वो भी तो आ सकता है कि उस दिन फ्रेंच क्यों डरा हुआ था, क्योंकि मिस्टर हेमल उससे पार्टिसिपल पे क्वेश्चन पूछेगा, उसको फर्स्ट वर्ड भी मतलब कुछ नहीं जानता था। अब मुझे नहीं लगा वो मोस्ट, मुझे ये लगा, अब मैं ये नहीं करा उसको छोड़ दो, उसको भी पढ़ लेना, ठीक है। अगला है, what had been put up on the bulletin board. Bulletin board पे क्या लिखा हुआ था, क्या खबर थी? तो बुलेटिन बोर्ड की खबर जो कि मेन टर्निंग पॉइंट है लेसन का, कि अब से यहाँ पे जर्मन पढ़ाई जाएगी। कहाँ? लॉरेन और अल्सेस में अब के बाद जर्मन पढ़ाई जाएगी इंस्टीड ऑफ फ्रेंच, फ्रेंच के स्थान पे। अगला है, how did mister Hamel take the class that day. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, उस दिन मिस्टर हेमल ने क्लास कैसे ली, ठीक है। अब देखो एक और बात बताऊं, ऐसा शब्दों को मत पकड़ा करो, भावना को पकड़ा करो। जैसे हम बहुत साल से पढ़ा रहे हैं तो हमें पता है कि पाठ में, चैप्टर में लाइन तो बहुत है, बातें बहुत सारी हैं, पर टर्निंग पॉइंट क्या है, मेन मेन सेंस कहाँ है, पाठ की आत्मा किन किन पैराग्राफ में है, किन किन बातों में। तो यहाँ पे भी तो पैराग्राफ लेसन की आत्मा है कि बहुत सीरियस था, एक ही प्रहार में सब कुछ पढ़ा देना चाहता था और छोटे सबको लिख लिखना पढ़ना सिखा रहा था। मतलब कितना प्यार कर रहे हैं लोग भाषा से, क्योंकि जो भाषा उनकी थी, नेटिव थी, अब उनकी नहीं रही, कल से फॉरेन लैंग्वेज जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो क्लास में बहुत शांति थी, वो सब कुछ उनके दिमाग में झोंक देना चाहता था, बहुत प्यार से पढ़ा रहा था, ऐसा उसने कभी नहीं पढ़ाया था। बहुत अफसोस कर रहा था कि मैंने इतना अच्छा क्यों नहीं पढ़ाया आज से पहले, इस तरह की बातें। हाँ, मैं ये कह रहा था कि क्लास कैसे ली, क्लास कैसे रन हुई, मिस्टर सीरियस मिस्टर हेमल गंभीर क्यों लग रहा था, अब कैसे भी आ जाए आंसर यही है जो मैंने बताया। तो क्वेश्चन अगर घूम के आ जाए आंसर, अरे हर चैप्टर में से तीन चार बातें होती है आने लायक, पर आप पता है क्या है, आप मोस्ट मतलब आप अक्षरंश शब्दों को रटते हो, शब्दों को मत रटो, उसकी आत्मा को पकड़ो कि पूछ क्या रहा है। चलो छोड़ो, वाट वाज, चलो छोड़ो क्यों, बढ़िया है, ये वीडियो बहुत लंबा चलेगा, शुरू में बता दूं कि कहानी क्या होती है पर्दे के पीछे। What was the order from Berlin, Berlin का क्या आदेश था, ये देखो यहां भी आ गया, What had been put on the bulletin board, अथवा what was the order from Berlin, Berlin से क्या आदेश आया था। बर्लिन से आदेश था कि आज के बाद यहाँ पे फ्रेंच के स्थान पे जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। How did it affect little Franz and the people of Alsace, इस चीज ने छोटे फ्रेंच को और अल्सेस के लोगों को कैसे प्रभावित किया। वो लोग बहुत अफसोस कर रहे थे, अफसोस कर रहे थे, बुजुर्ग ग्रामीण भी क्लास में बैठे थे। अब वो एक दिन में पढ़ नहीं लेंगे, लेकिन भाषा के प्रति प्यार दिखा रहे हैं, सिंपैथी दिखा रहे हैं। और क्या क्या पर मिस्टर हेमल बहुत गंभीर है, नई ड्रेस पहने हुए हैं, और वो हाँ छोटा फ्रेंच वो बहुत अफसोस कर रहा है कि मैं वो मछली पकड़ने चला, सॉरी सॉरी नहीं नहीं नहीं, वो फिसल पट्टी में फिसलने जाया करता था और पक्षियों के अंडे पकड़ने जाया करता था, माता पिता के साथ खेतों में काम किया करता था, नहीं सीख सका, अब अफसोस कर रहा है, इस तरह की बात है। ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा, आगे चलो। Lost spring, Lost spring दो भागों में है, खोया हुआ बचपन, खोया हुआ बसंत। एक में sometimes I find a rupee in the garbage, ये साहेब के बारे में है, ये सीमापुरी दिल्ली के रैग पिकर्स के बारे में है। पहला क्वेश्चन है हुई साहेब, साहेब कौन है, तो Saheb is a rag picker, एक कचरा बीनने वाला है। वेयर is ही, वह कहाँ है, he is at the Seemapuri Delhi. And where has he come from, कहाँ से आया है, he has come from Dhaka Bangladesh. क्यों आया है, क्योंकि वहां पे समुद्री तूफान थे, उनके घर बह जाते थे, खेत बह जाते थे, खाने को कुछ नहीं था। अगला है वाट एक्सप्लेनेशन, क्या व्याख्या डज द ऑथर ऑफर, लेखिका प्रस्तुत करती है फॉर द चिल्ड्रन, बच्चों के बारे में, उन रैग पिकर्स के बारे में, नॉट वियरिंग फुटवियर, चप्पल नहीं पहनने के संदर्भ में। अब लेखिका कोई व्याख्या नहीं देती, लोग जो व्याख्या देते हैं उसको बताती है। तो लोग कहते हैं कि ये धन की कमी नहीं बल्कि इन बच्चों का एक ट्रेडिशन है नंगे पैर रहना। तो लेखिका कहती है कि देखो क्या बहाना है, लोग क्या बहाने मार रहे हैं गरीबी की शाश्वत, गरीबी की शाश्वतता से बचने के लिए।
ठीक है, थोड़ा अटपटा सा है लेकिन रट लेना। Is Saheb happy working at the tea stall, क्या चाय की दुकान पर काम करते हुए खुश है? नो, नहीं है, उसको तो वही झोला पसंद है, ठीक है, क्योंकि वो उसका खुद का अपना था, यहाँ पे खुद की मर्जी का मालिक नहीं है। Here he is no longer, he is here he is no longer the own of his master. Describe the life conditions of the rag pickers, ये बड़ा है, ठीक है, ये बड़े में आ सकता है, जिसमें मैं टिक करूँ वो बड़े के लिए, ठीक है, जैसे यहाँ पे टिक कर दूँ, चलो ठीक है। तो डिस्क्राइब द लाइफ कंडीशंस, जीवन दशाओं का वर्णन कीजिए ऑफ द रैग पिकर्स, कचरा बीनने वालों की, ऑफ सीमापुरी दिल्ली, दिल्ली दिल्ली के सीमापुरी में छोटी छोटी झुग्गियों में रहते हैं, विदाउट रन रनिंग वाटर और ड्रेनेज, बिना नालियों के पानी के, उनके पास राशन, वो कैसे कैसे राशन, राशन कार्ड बनवा लेते हैं, आइडेंटिटी कार्ड, उनको कुछ राशन मिल जाता है, झुग्गी झोंपड़ियों में रहते हैं, मतलब हालत खराब है, कचरा बीनते, स्कूल नहीं जाते, इस तरह की बातें, काफ़ी बातें लिख देना। आगे बढ़ते हैं, इसका दूसरा पार्ट है I want to drive a car, मैं एक कार चलाना चाहता हूं। तो ये बैंगल मेकर्स का है, इसमें मुकेश बच्चा है, उसके थ्रू, उसके माध्यम से उसने बैंगल मेकर्स जो कि फिरोजाबाद के हैं, फिरोजाबाद में चूड़ी बनाने के कारखानों की जीवन दशा बताइए मुकेश के बहाने से। क्वेश्चन है what makes the city of Firozabad famous for, क्या बात है जो फिरोजाबाद शहर को प्रसिद्ध करती है? तो वहां पे बैंगल मेकिंग्स के कारखाने हैं। दूसरा है हर दूसरे घर में चूड़ी बनाई जाती है। Mention the hazards of working in the glass bangles industry, तो चूड़ी बनाने के उद्योग में काम करने के हैजार्ड्स, खतरे बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, आ भी चुका है कई बार, हैजार्ड्स या फिर डेंजर। तो दो तीन खतरे हैं। सबसे बड़ा खतरा तो यह है कि वहाँ के लोग चूंकि प्रकाश के सामने, तेज प्रकाश के सामने, गर्म भट्टियों के सामने काम करते हैं, तो जवान होने से पहले उनकी आंखों की रोशनी चली जाती है, स्कूल नहीं जाते, अभावों में जीवन जीते हैं, मर जाते हैं, बूढ़े हो जाते हैं। दूसरा है how is Mukesh attitude different from his family. तीसरा, मुकेश का दृष्टिकोण उसके फैमिली से अलग कैसे है, वो डिफरेंट सोचता है, वो बहुत ही करेजियस, बहुत ही ब्रेव बच्चा है कि ऐसे सोच रहा है कि मैं एक मोटर, मोटर मैकेनिक बनूंगा। उस माहौल में रह करके उसकी सोच देखो तो he want to he want to be a motor mechanic, वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। मेन आंसर ये है, इसलिए वो उसका डिसीजन अलग है, एटीट्यूड अलग है। He want to leave that profession, वो उस प्रोफेशन को छोड़ना चाहता है, and want to be a motor mechanic, और एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है, इसलिए ये अलग है। चलो छोड़ो, मैं आंसर ही बताऊं क्या। Describe the life conditions of bangle makers of Firozabad, तो फिरोजाबाद के चूड़ी बनाने वालों के जीवन दशा बताइए। तो जैसे उसमें बड़ा था उसमें भी ये बड़ा है, तो इसमें आपको सारी बातें बतानी पड़ेंगी। लोग झुग्गी झो-, हर झुग्गी झोंपड़ी में रहते हैं, जैसे कि देखो वो जानवर और मनुष्य एक साथ रहते हैं। वो मुकेश के घर पे गई थी ना, एक महिला पालक वालक सारी चीज़ें, झुग्गी झोंपड़ी है, कचरे से अटी पड़ी गलियां हैं, लोग बच्चे स्कूल नहीं जाते, समय से पहले बूढ़े हो जाते हैं, और वो साहूकारों के और उनके उस साहूकार और पुलिस और लीडर्स के जाल में फंसे हुए हैं, उनका शोषण किया जा रहा है। सारी बातें आपको लिखनी है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। Deep Water, गहरा पानी, तो वाट मिस एडवेंचर, ये डगलस के बारे में है, पानी में डूबने की घटना। तो देखो इस पार्ट को मैं वैसे बताऊं, इसमें दो ही बात है। डर क्यों आया, बचपन में दुर्घटना हुई कि वाई एम सी ए पुल पर बैठा था, बच्चे ने फेंक दिया, डूब गया, लेकिन मरा नहीं, बाहर आ गया, बेहोश हो गया। इसकी वजह से उसका बोटिंग मतलब न-, नाव में, नाव में नहीं बैठ सकता, फिशिंग मछली नहीं पकड़ सकता, स्विमिंग तैर नहीं सकता, सब कुछ खत्म हो गया। तो उसने फिर अब दूसरा पार्ट है, कि वो पानी के डर उसने कैसे जीता। तो उसने एक इंस्ट्रक्टर रखा, उसने उसको सिखाया, उसके बाद फिर वो अकेला कई झीलों नदियों में गया। बस ये है। तो डर कैसे आया और डर को कैसे दूर किया, दो ही तो पार्ट है। अच्छा, एक छोटा सा और रह गया, वो मैंने लिखा नहीं, बचपन में और आया था एक बार डर, जो वो लहरों पे पिता के साथ खेल रहा था ना, एक लहर ने, वेव ने उसको नीचे गिरा दिया और उसके अंदर डर आ गया। तो पहला तो वो था माइनर। बड़ा कब आया? जब उस लड़के ने वाई एम सी ए पुल में फेंका। अच्छा, Y M C, Y M C A pool के बारे में पूछ सकता है, तो वो, आ, उसकी जो डीपनेस थी वो ग्रेजुअल थी, धीरे धीरे थी, एक साइड से नौ फीट गहरा था, एक साइड से छिछला था, दो तीन फीट गहरा था। चलो छोड़ो। What miss adventure, क्या दुर्घटना हुई, दैट विलियम डगलस स्पीक्स, जिसके बारे में विलियम डगलस बता रहा है, स्पीक्स अबाउट बताता है, वो पूरी बात आएगी। वो, वो बिग ब्रदर बॉय, उसने इसको थ्रू कर दिया, टोस कर दिया, वो नीचे गया, उसने प्लान किया कि मैं जैसे जाऊंगा बॉटम को छूऊंगा तो, अ, ऐसे जंप लूंगा, लाइक spring, spring लूंगा, उछाल लूंगा और कॉर्क की तरह ऊपर आ जाऊंगा और पैडलिंग करते हुए उधर आ जाऊंगा, ठीक है। ये सारी बात है और इस चीज़ ने उसको भय दे दिया। वाट मैंने अथवा मैं यही बात, what happen to the Douglas at Y M C A pool, Douglas के साथ वाई एम सी ए पूल पर क्या हुआ, अभी वही बात है, वही घटना। अगला है why did Douglas determine to get over his fear of water, Douglas ने पानी के डर को दूर करने का निश्चय क्यों किया? कि मैंने बताया था ना, उसकी फिशिंग, बोटिंग, स्विमिंग सब डिस्ट्रॉय हो गई थी पानी के डर से, पानी के अत्यधिक डर ने उसको जकड़ लिया था। How did the instructor, instructor होता है प्रशिक्षक ने बिल्ड अ स्विमर, एक तैराक बनाया आउट ऑफ डगलस, डगलस को कैसे, या उस इंस्ट्रक्टर का क्या रोल था, तो उसमें वो सारी बात लिखनी पड़ेगी। पुली से, एक केबल पे पुली थी, पुली बांध के उसको आगे पीछे चलवाया, उसको एक्सेल इनहेल करना कर, करवाया, उसको पैडलिंग करना सिखाया, ये सब धीरे धीरे हुआ, बहुत दिन में कई सप्ताह इसमें गुजर गए, सारी बातें लिखो, बड़ा ही है, ठीक है, बड़े में, और आया हुआ भी पहले से ही है। और how did Douglas कंक्वर या ओवरकम भी लिख सकते हो उसकी जगह, कॉन्क्वर या ओवरकम, जीता, ये भी बड़ा है। तो विलियम डगलस ने कैसे कॉन्कर किया, कैसे जीता his fear of water, पानी के डर को, इसमें दोनों बात शामिल होंगी, इंस्ट्रक्टर की पूरी बात बताई जाएगी। इसमें देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आया हुआ भी है, आता रहता है। इस पार्ट की आत्मा तो इसी में है कि जब वो पानी में डूब गया तो उसके बाद उसकी फिशिंग, बोटिंग, स्विमिंग सब डिस्ट्रॉय होगी, तो उसने इस डर को दूर करने का निश्चय किया, उसने एक इंस्ट्रक्टर हायर किया और इंस्ट्रक्टर वाली सारी बात बतानी पड़ेगी, पुली वुली एक्सेल एल सारी। और लास्ट में वो अकेला भी कई नदी और झीलों में गया, एक आध का नाम लिख देना उन झीलों के, ठीक है, अच्छा रहेगा और बड़ा क्वेश्चन है तो बड़े आ गए, ठीक है। अब बहुत से बच्चों को जब मैंने ओनली वन आंसर की सीरीज दी थी तो पता क्या सोच रहे होंगे, ए, ये तो वैसे ही टीचर है यार, ऐसे ही मतलब फेंकता है और ऐसे ही बस हमको तो ऐसे ही कुछ मैटर दिया नहीं, अब ले लो भैया मैटर, ठीक है। तो वो एक जुगाड़ है यार, मतलब जुगाड़ कैसे कह सकते हैं, मतलब अब तुम ही थोड़ी पढ़ रहे हो, मान लो कोई टॉपर इस वीडियो को देख रहा है तो भाई कई वीक बच्चे भी है, अब वीक है तो है यार, वो भी इस दुनिया में है, उनका भी वजूद है, तो उनके लिए भी सोचना पड़ता है, इसलिए। बाकी इतना खराब नहीं था ओनली वन आंसर, उसमें भी पूरा पार्ट का मैंने दिया था चैप्टर का पूरा निष्कर्ष। चलो आगे देखो, the Rattrap, तो चूहेदानी। तो देखो इसमें काफी ये अब इसमें छह क्यों है, क्योंकि बड़ा चैप्टर है, काफी सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं इसमें से, इनको इनके अलावा भी हो सकते हैं, बट मैंने फिर भी ये लिए।
हाँ, बीच में और बता दूं, गाली मत देना, इनमें से नहीं आया तो कहीं को सर ने फंसा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। हम तो एक टीचर के तौर पर देखते हैं कि भाई चलो फिर भी आपको थोड़ा सा सहारा मिल जाए, इनको थोड़ा ज़्यादा देख लेना, इनमें से ज़्यादातर आते हैं, उस त-, उस तरीके से है ये। Why did the peddler say, peddler ने क्यों कहा the world is a Rattrap, की संसार चूहेदानी है? क्योंकि जिस तरह से एक चूहेदानी में पॉर्क सुअर का मांस रखा जाता है, चीज़ पनीर रखा जाता है, उसी तरह से पूरा संसार भी चूहेदानी है। इसमें भी, अ, जॉय है, शेल्टर है, मतलब मकान है, रिचेज है और, अ, क्लोथ्स कपड़े हैं। जैसे ही anyone, uh, anyone want to tempted, जैसे कोई ललचाना चाहता है, it closed on him, वो उसमें बंद हो जाता है। तो संसार भी एक चूहेदानी है। अच्छा, ये विचार आया क्यों? क्योंकि संसार उसको दुत्कारता था। Why was the crofter so kind to the peddler, ये आया हुआ अब ये पहले से जो क्रॉफ्टर था, जो किसान था, वो झोंपड़ी वाला, इतना काइंड क्यों था उसके प्रति, किसके प्रति? पेडलर के प्रति। उसके वाइफ और बच्चे नहीं थे, अकेला था यार। Because he was without family, without wife and children, वो अकेला था। एंड इन हिज, uh, लोनलीनेस, अपने, अपने एकांत में ही, uh, अपने एकांत में फाइंड टू समवन, किसी को पाकर के ही वाज हैप्पी, वो खुश था। What made the peddler think, peddler ने क्यों सोचा that he had indeed fallen into a Rattrap, कि वो भी एक चूहेदानी में फंस गया। कब सोचा? जब वो चोरी के थर्टी करोड़ लेकर के सड़क सड़क चला तो उसे डर लगा कि यार पीछे से कोई आना जाए, जंगल में चला गया, जंगल घना था, फंस गया, बाहर ही नहीं आ पाया बेचारा, अंत में गिर पड़ा बेहोश होके। तब उसे, तब उसने महसूस किया कि मैं भी फंस गया संसार की चूहेदानी में तीस करोड़ के लालच के चक्कर में। Why did the iron master invite the peddler at his home? तो आयरन मास्टर ने पेडलर को, उस घुमक्कड़ को, फटियाल व्यक्ति को अपने घर पे क्यों बुलाया? गलती हो गई बेचारे से, रात के उजाले में दिखा नहीं, उसने उसको ही थॉट हिम, उसने उसको समझा, या ही अंडरस्टूड, ही अंडरस्टूड हिम, उसने उसको समझा, हिज ओल्ड रेजिमेंटल फ्रेंड, अपना पुराना सैनिक साथी, तो उसको इसलिए किया। वह, सबसे अच्छा क्वेश्चन ये है, why did Adela still entertain, Adela फिर भी क्यों एंटरटेन करना चाहती थी, आओ भगत करना चाहती थी, आदर सत्कार करना चाहती थी द पेडलर, उस घुमक्कड़ का, even after she knew the truth about him, उसके बारे में सत्य जानने के बाद भी। यही तो स्टोरी का मेन पॉइंट है कि खूब पता है कि चोर है। जब पोल खुल गई दिन के उजाले में, उसके फादर ने देखा क्लीन शेव के साथ कि ये तो कोई और है, उसको भगाना चाहा, तब, तब भी एडला ने उसका आदर सत्कार क्यों किया कि मेरे फा-, मेरे फादर का दोस्त नहीं है, फिर भी यही इस पाठ की आत्मा है। तो इसलिए किया कि इसको साल दर साल बेचारे को चेस्ड अवे भगाया जाता है, अरेस्टेड, इसको गिरफ्तार किया जाता है, ठीक है, लोग इसको दुत्कारते हैं, क्यों ना इसको एक दिन होम लाइक फील करवाया जाए, इसको प्यार किया जाए, इसको खिलाया जाए, पिलाया जाए। उसका डिफरेंट आइडिया था, उसी आइडिया के लिए स्टोरी लिखी गई है। तो ही want to feel him home like for one day, उसको एक दिन के लिए घर जैसा महसूस कराना चाहती थी। अगला है why did, ये सबसे मेन टर्निंग पॉइंट है, अच्छा क्वेश्चन है, why did peddler sign himself as captain von Stahl, peddler ने कैप्टन वॉन स्टाइल के सिग्नेचर क्यों किए, अथवा how did the peddler change into a gentleman, gentleman में कैसे बदल गया। तो एडला ने जो उसका आवभगत की थी, जो उसको एंटरटेन किया था, जो उसका welcome किया था, खिलाया था, पिलाया था, उससे उसने अपने आप को कैप्टन वॉन स्टाइल जैसा महसूस किया, वो ट्रांसफॉर्म हो गया एक पर्सनैलिटी बैड मैन से गुड मैन में, इसलिए उसने कैप्टन वॉन स्टाइल के सिग्नेचर, मतलब अपने आप को कैप्टन वॉन स्टाइल जैसा महसूस किया, क्योंकि एडला ने उसकी आवभगत कैप्टन वॉन स्टाइल मान करके ही की थी, जबकि खूब पता था नहीं है फिर भी।
चलो हो गया। अगला है why was Rajkumar Shukla describe as being resolute. Rajkumar Shukla को एक दृढ़ निश्चयी व्यक्ति क्यों बताया गया, अथवा why did Gandhi go to Champaran, Gandhi Champaran क्यों गए? एक ही उत्तर है, क्योंकि राजकुमार शुक्ला जो शेयर क्रॉपर्स का मैटर था, जो बटाईदार किसानों का मैटर था, उसको गांधी के द्वारा सुलझाना चाहता था। गांधी जी के पीछे लग गया, जहां भी गांधी जाते वहां पे जाता और बार बार रिक्वेस्ट करता, गांधी को दया आ गई और आ गए। और ये आ जाए क्यों गए, तो वहां पे शेयर क्रॉपर्स की समस्या के लिए वही बात है। अगला है what was the dispute. Dispute होता है विवाद या फिर इश्यू भी आ सकता है, क्या विवाद था, क्या इश्यू था बिटवीन द शेयर क्रॉपर्स, नील की खेती करने वाले किसानों एंड द ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स और ब्रिटिश जमींदारों के बीच। तो ये तो इस पूरा टर्निंग पॉइंट चैप्टर का यहाँ है भाई। अंग्रेज जमींदारों की जमीन थी पूरी पूरी, ठीक है, उस पर भारतीय मजदूर, भारतीय किसान, शेयर क्रॉपर्स, शेयर क्रॉपर्स होते हैं बट पे, बट पे, बटाईदारी पे काम करने वाले किसान, तो ये खेती किया करते थे। अब उन्होंने एक एग्रीमेंट किया हुआ था कि पूरी जमीन के तीन, ओ सॉरी हाँ, पंद्रह परसेंट भाग पर उनको नील की, नील ही बोना पड़ेगा। नील एक फसल होती थी पहले, जो नील लगाते हैं ना, पहले फसल के रूप में होती थी, ये बोना पड़ेगा क्योंकि वो कमर्शियल फसल थी, महंगी फसल थी और ये लंबी अवधि के समझौते से हो रहा था। लेकिन तभी जर्मनी में सिंथेटिक इंडिगो का इन्वेंशन हो गया, आविष्कार हो गया, और अंग्रेज जमींदारों को पता चल गया कि अब तो इसकी कीमत कुछ रहने वाली नहीं है, जो चीज़ फैक्ट्री में बन रही है उसकी खे-, उसकी कीमत कम हो जाएगी। तो उन्होंने बदले में पैसा ले लिया कि हमको तो पैसा दे दो, कितने नील है उसका पैसा दे दो। जब किसानों को पता चला तो हम तो बर्बाद हो गए, उन्होंने पैसा ले लिया, इसकी कीमत कुछ है नहीं, ये डिस्प्यूट था, ठीक है, इसलिए गांधी जी वहां पे गए थे। Why did Gandhi agree, Gandhi क्यों सहमत हो गए थे? To settlement of twenty twenty five percent refund to the farmers, किसानों को पच्चीस परसेंट रिफंड करने के लिए, क्योंकि गांधी इसमें वो आया है, बहुत अच्छी लाइन है, वो रट लेना, अटपटी से मुझे भी याद नहीं है, ठीक है। वो लाइन ये है कि धन इंपॉर्टेंट नहीं है, मनी इज नॉट इंपॉर्टेंट, बल्कि वो उन, उनकी प्रतिष्ठा, उनकी प्रेस्टीज भी सरेंडर हो गई है। कहने का मतलब है झुके तो सही, पच्चीस परसेंट दे दो, कुछ दे दो, पर कम से कम हारे तो सही अंग्रेज पहली बार, तो इसलिए वो इंपॉर्टेंट था पच्चीस परसेंट का, ये, ये आता है। What did Gandhi do to change the life of the poor Champar, poor of Champaran, poor of the poor of Champaran, Champaran के गरीबों की, अ, जीवन को बदलने के लिए गांधी जी ने क्या किया? तो देखो, एक तो ये शेयर क्रॉपर्स ये मैटर तो सुलझाया था, उसके बाद वो गांधी वहां पर रुके रहे थे, स्कूल खुलवाए, है ना, और स्वच्छता पे ध्यान दिया, अपने आश्रम से कुछ लोगों को बुलाया, उनको स्वावलंबी बनाया, पढ़ना सिखाया, ये सारी बातें की। एक आध और है कि गांधी जी ने वहां पे काम कैसे किया, तो नॉन वायलेंस और सत्याग्रह, अहिंसा और सत्याग्रह से किया। पहली बार किसानों ने जाना कि हमारे साथ कोई है, हमारे पास साहस है, हम लड़ सकते हैं, और गुलाम भारत में पहली बार भारतीयों की जीत हुई थी। ये सारी बातें हैं इसमें, ठीक है, और देख लेना आप। अब बढ़ते हैं अगले पे। अगला चैप्टर बहुत खतरनाक है, पोएट्स एंड पैनकेक्स, ठीक है। अब ये बहुत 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 बड़ा सा चैप्टर है, एक रोती हुई कॉमेडी। अगर आपने मेरी वन आंसर वाली वीडियो दे-, देखी होगी तो बता दिया होगा कि ये चैप्टर हंसने के लिए था, बट आपके टीचर ने कैसा पढ़ाया, आप हंसे नहीं फंसे ये मुझे नहीं पता, बाकी ये कॉमेडी था, बट हाई लेवल की कॉमेडी थी कि हंसी आई नहीं थी। तो बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत सारे क्वेश्चन निकल सकते हैं, आप इन इन मुद्दों पे ध्यान दे लेना। एक तो मेकअप डिपार्टमेंट से संबंधित कि उसको राष्ट्रीय एकता क्यों कहा गया था, उसमें तमिल था, बंगाली था, ये था, वो था, सभी लोग थे, ठीक है। तो ये बात भी कॉमेडी में है। तो मेकअप डिपार्टमेंट के से क्वेश्चन आ सकता है। ऑफिस बॉय, ऑफिस बॉय जो बेचारा वहां पे डायरेक्टर बनने आया था, एक्टर बनने आया था, एक ऑफिस बॉय, एक नौकर बन के रह गया। वो क्या करता था, वो जब क्या बोलते हैं क्राउड शूटिंग होती थी तब वो ऐसे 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 लोग वो करता था और लेखक को ज्ञान देता था कि तू क्या करता है। अच्छा, लेखक की क्या ड्यूटी थी, अखबारों की कतरने काटना छोटे से क्यूबिकल रूम में। कोटमंगलम सुब्बू ये करेक्टर है, ऑफिस बॉय से चिढ़ता था। जो ऑफिस बॉय और कोटमंगलम सुब्बू दोनों एक साथ उस जेमिनी स्टूडियो में आए थे, बट ये नंबर दो पे चला गया बॉस के बाद, और बॉस का नाम था मिस्टर वासन, और ये बेचारा ऑफिस बॉय बनकर रह गया। तो ये से जलता था। क्यों जलता था? क्योंकि ये साइकोफेंट था, एक चापलूस प्रकृति का व्यक्ति था, हर समय बॉस के आगे पीछे घूमता था। तो इसके बारे में आ सकता है, इसके बारे में आ सकता है। कोटमंगलम सुब्बू का कैरेक्टर क्या है। एमआरए, ये एक एमआरए एक दल था, एक ट्रुप था जो विदेश से आया था वहां पे नाटक करने, ठीक है। उसमें 200 लोग थे और ये कम्युनिस्ट क्या बोलते हैं, एंटी कम्युनिस्ट था, साम्यवादी विरोधी आंदोलन था, इनका बहुत वेलकम किया गया था। तो एमआरए के बारे में पूछ सकता है। इंग्लिश पोएट, वहां पे एक अंग्रेज कवि आया था, विजिटर आया था स्टूडियो में, जिसका नाम था स्टीफन स्पेंडर। उसने एक अंग्रेजी में भाषण दिया था कविता के ऊपर, जो भोले भाले दर्शकों को समझ में नहीं आया था। और इसका वेलकम क्यों किया गया था? क्योंकि ये भी एंटी कम्युनिस्ट था, साम्यवादी विरोधी था, बॉस, बॉस की तरह से। बस द गॉड दैट फेल्ड ये बुक थी, इस बुक के बारे में मैंने बता दिया, बस हो गया। बड़ा सा चैप्टर है ये। वैसे एक बात बताऊं, बड़ा मजा आ रहा होगा क्योंकि पूरे चैप्टर फटाफट फटाफट से रिवाइज हो रहे हैं, सारे सारे मैटर आपको बताए जा रहे हैं, पता है मुझे। Interview, what are, what are some positive views on interview. Interview के बारे में सकारात्मक दृष्टिकोण क्या है, सकारात्मक विचार क्या है। तो देखो ये ट्रुथ, सोर्स ऑफ ट्रुथ, सत्य का स्रोत है, ठीक है। कम्युनिकेशन का सबसे अच्छा तरीका है सत्य, हमें इसके इस, इसके माध्यम से पता चलता है। और ये प्रैक्टिस में एक आर्ट भी है, कला भी है। What are some negative views, negative view क्या है इंटरव्यू पे, या फिर why do some celebrity writer despise being interviewed, interview दिए जाने से क्यों डिस्पाइज घृणा करते हैं। तो इसका नेगेटिव पक्ष क्या है कि ये हमारी आ, क्या बोलते हैं, मैंने बहुत अच्छा लिखवाया ओनली वन आंसर में, पर्सनल बातों को उजागर करता है। और ये थंब प्रिंट ऑन वाइंड पाइप, एक ने तो ये कहा कि श्वास नली पर अंगूठे के निशान, यानी दम घुटता है, यानी ये हमारे बारे में बहुत ही पर्सनल, मतलब हम पर्सनल हैं और हमारी पर्सनल लाइफ में ये घुसपैठ करता है, तो एक क्राइम है, एक क्राइम की तरह से ये। अगला है how does Umberto Eco, Umberto Eco write so much. Eco और रह गया, लिख दूं क्या, अरे छोड़ो, अम्बर्टो इको और है, ऐसे लिख लो, अम्बर्टो इको एक स्कॉलर था, एक प्रोफेसर था ये, और ये नॉवल भी लिखता था। तो ये इतना अधिक कैसे लिखता है, तो एक इंटरेस्टिक्स, इंटरेस्टिक्स होता है खाली समय में, फुर्सत के समय में, ये बहुत टर्निंग पॉइंट था, वन, ओनली वन आंसर वाला वीडियो जाकर देख लेना, ठीक है। खाली समय में लिखता था। इसने बहुत सारे नॉवेल्स लिखे, बच्चों के लिए लिखा और स्कॉलर की बुक्स भी लिखी। What is the reason of, इस, इस वैसे इस चैप्टर में से आता नहीं है क्वेश्चन, what is, मतलब ऐसे देख रहे आता नहीं है, पर कम चांस है, फिर भी आप देख लेना। What is the reason of the huge success of the novel the name of the rose? Name of the rose इसने एक नोवेल लिखा था, ये नॉन ये फिक्शन था, तो ये बहुत हिट हो गया था, इसकी वजह से ये प्रोफेसर फेमस हो गया था। तो इसको सफलता क्यों मिली इस, इस नोवेल को? क्योंकि ये सही समय पे लिखा गया था और मेडिवल हिस्ट्री कुछ ऐसा था इसमें, ठीक है, देख लेना आप इस तरीके से। अगला है गोइंग प्लेसेस, लास्ट चैप्टर। ये सोफी एक लड़की जो फैंटेसी वर्ल्ड में रहती है, काल्पनिक दुनिया में रहती है, मैं डैनी कैसी से मिली हूँ, मैं बुटीक खोलूंगी, ये ये चलो देखो व्हाट वर द ऑप्शंस, क्या ऑप्शंस थे, क्या क्या चीज़ें थी दैट सोफी ड्रीमिंग ऑफ, जिनके बारे में सोफी ड्रीमिंग कर रही थी, सपना देख रही थी। और why did Jancy discourage her for having such dreams, और जेंसी जो उसकी मित्र थी उसको ऐसे सपने देखने से निराश क्यों करती है, मना क्यों करती है। अब ये, ये भी हो सकता है कि उनके, उनके, उनका एटीट्यूड डिफरेंट कैसे था, सोफी और जेंसी में क्या क्या भिन्नताएं थी, ऐसे आ जाए ऐसे आ जाए एक ही बात है, या फिर सिर्फ ऊपर ऊपर वाला आ जाए कि उसके क्या मतलब क्या क्या सपने देखती थी। तो मैं बुटीक खोलना चाहती थी, एक्ट्रेस बनना चाहती थी, फैशन डिजाइनर बनना चाहती थी, मैनेजर बनना चाहती थी, मन के लड्डू <laughs> ठीक है, कुछ भी बनना चाहती थी। तो वो एक फैंटेसी वर्ल्ड में रहती थी, कल्पना में। जेंसी एक डाउन टू अर्थ गर्ल थी, एक ज़मीन से जुड़ी लड़की थी जो कि बताती थी कि भाई स्कूल के बाद हम गरीब हैं, बिस्किट फैक्ट्री में काम करने के लिए पैदा हुई हैं, बिस्किट फैक्ट्री में काम करेंगे और हमारी ज़्यादा औकात है नहीं, हम गरीब हैं। तो ये रियलिस्टिक वर्ल्ड में रहती है और ये फैंटेसी वर्ल्ड में रहती है। फैंटेसी वर्ल्ड बार बार बोल रहा हूँ, ये रहा, इसको रट लेना, अच्छा वर्ड है, काल्पनिक दुनिया में रहती है लड़की। अगला है do Sophie's father and her brother Geoff, भाई का नाम जियोफ है, believe in her Danny Casey story, उसकी डैनी कैसी की स्टोरी में बिलीव करते हैं? नो, नहीं करते हैं, because it was a false story, it was imagination of Sophie, ये सोफी की कल्पना थी। पिता कैसा था? वेरी हार्ड था, स्ट्रिक्ट था। जियोफ सीधा था, घुन्ना घुन्ना मतलब कम बोलता था और वो सारे सीक्रेट भाई से ही शेयर करती थी। Why did Sophie, why, why didn't Sophie want Jancy to know about her story with Danny? Sophie क्यों नहीं चाहती थी कि जेंसी डैनी कैसी के जेंसी को जो भी सहेली थी को डैनी कैसी की कहानी के बारे में पता चले, क्योंकि जेंसी पर विश्वास नहीं करती थी। मैं इसको बताऊंगी, इस गवार को, ये सबको बता देगी, हमारे घर में लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, मेरे घर पे भीड़ आ जाएगी, मैं उससे मिली हूँ। तो कहने का मतलब है इससे क्या बताया है कि दो सहेलियां क्लास में होती है ना, खूब बात करती है, लेकिन वो आपस में सीक्रेट्स को रिवील नहीं करती, लड़के फिर भी कर देते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है, Sophie was a girl of fantasy. Sophie एक फैंटेसी मतलब काल्पनिक दुनिया वाली लड़की थी, कल्पना करने वाली लड़की थी। डिस्क्राइब, इसको डिस्क्राइब करो।
या फिर write a character sketch of Sophie, Sophie का करेक्टर स्केच लिखो। करेक्टर स्केच तो कहीं से भी आ सकते हैं, बाकी कम ही आते हैं। तो सोफी के बारे में सब कुछ बता दो, ठीक है। ख्यालों की दुनिया में रहती है, डैनी कैसी से मिली थी, जबकि मिली नहीं थी, वैसे ही बता रही है कि मैं उससे मिली थी, ऑटोग्राफ लिया था, सब झूठी बात है, एक बार मिली थी बस। ये क्वेश्चन आ जाए तो कहाँ स्टेडियम में उसको खेलते हुए देखा था, फुटबॉल फैमिली के साथ थी वो, ठीक है। डैनी कैसी कौन था, एक आयरिश, एक आयरलैंड का खिलाड़ी था, फुटबॉलर था, जो यूएसए के लिए खेलता था, अमेरिका के लिए, अमेरिका के लिए खेलता था, ठीक है। तो इसके करेक्टर स्केच में सारी बात आ जाएंगी कि वो अपने भाई डैनी को सो वो क्या बोलता है जी आपको सारी बातें बताती थी, पिता से डरती थी, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी, ठीक है। तो भैया ये हो गई आपकी बुक। अब देखो बिल्कुल ऑनेस्टली आपने देखा होगा, बिल्कुल ईमानदारी से बता दिया, सच्चाई ये है कि कोई ज़रूरी नहीं कि इनमें से आए, मतलब जरूरी तो है सत्तर अस्सी परसेंट संभावना है, नहीं आया तो कोसना मत, गाली मत देना, कमेंट में ये मत लिखना कि सर आपने तो मरवा दिया, मैं उस तरह का व्यक्ति नहीं हूँ, मुझे इसी चीज़ से हेट है। जब मैंने ओनली वन आंसर की वीडियो बनाई थी उसमें मैंने ये बताया था कि भाई जिन्होंने नहीं पढ़ा और जो बिल्कुल खाली छोड़ने वाले हैं वो उससे काम चला सकते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा रिवाइज करवा दिया, रिविजन हो गया, सारे चैप्टर्स की बात आपके दिमाग में घूम गई होंगी। ये जरूरी है, ये आना जरूरी है। अगर ये नहीं भी आया ना तो जब चैप्टर की बातें घूम जाती है ना तो बना बना के लिखना चाहिए। और एक्चुअल में मैं उस तरह का व्यक्ति नहीं हूँ कि अब रट्टा मारो, इंग्लिश, इंग्लिश लिखना सीख जाओ। और इंग्लिश एक लैंग्वेज है, ऊपर नीचे चलता है, सेंटेंस थोड़े बहुत गलत होते हैं, थोड़ी बहुत ग्रामेटिकल मिस्टेक होती है, टीचर समझता है इस बात को, आप डरा मत करो, ठीक है। अब क्या है, अब पेपर है आपका, पढ़ लो फटाफट से। Okay bye.